तो यार Is Video में तुम लोगों को बताऊंगा सिंपली कि कैसे जो हम लोग देखो मैंने पिछली जो वीडियोस बताई थी, ठीक है, बनाई थी चीटिंग के ऊपर, उसमें मैंने बताया था कि गूगल फॉर्म पे कैसे हम लोग सिंपली चीटिंग कर सकते हैं। लेकिन अब मुझे पता चला कि जो पेपर है वो पीडीएफ में आ रहे हैं। तो फिर Is Video में आपको सिंपली बताऊँगा कि जो पीडीएफ है उस पर आप उस पीडीएफ के लिए कैसे सिंपली जो क्वेश्चन है उसकी चीटिंग कर सकते हैं, ताकि जो आपका एक लिमिटेड टाइम हो उसके अंदर सारे क्वेश्चन आप कर भी सकें और फिर आपको सारे आंसर्स बिना किसी मतलब बार बार सर्च करने और इधर उधर करने से, बिना ये सारी चीज़ें करने से पहले ही मिल जाएं, ठीक है। तो देखो मैं जानता हूँ कि तुम लोगों ने मेरी नकल आर्मी को ज्वाइन कर लिया है, ठीक है। तो ज्वाइन करने से कुछ नहीं होता, अगर तुम लोगों को सब्सक्रिप्शन चाहिए नकल आर्मी का तो सिंपली इस चैनल को सब्सक्राइब कर दो, ठीक है। तो चलो मैं बताता हूँ तुम लोगों को सिंपली कि कैसे ये सारी ट्रिक्स वर्क करती हैं। दो ट्रिक बताऊँगा जो कि बहुत ही बिंदास ट्रिक होने वाली है और आपको अगर आप एवरेज स्टूडेंट हो तो आपको Topper बना देगी, ठीक है। देखो मैं पहले बता देता हूँ कि मैं किसी को ऑफेंस नहीं करना चाहता, जितने भी हमारे ज्ञानी संस्कारी लोग हैं वो Is Video को ना देखें, वरना फिर बाद में कमेंट में आप लोग यही लिखोगे कि अरे तुम चीटिंग करना क्यों बता रहे हो, ये सारी चीज़ें, ठीक है। तो जो नकल आर्मी में ज्वाइन हो वही लोग Is Video को देखें। तो चलो मैं बताता हूँ सिंपली, ठीक है, वरना अभी तुम लोग कहोगे कि टाइम वेस्ट हो रहा है। तो अभी तुम लोग देख सकते हो ये जो है ये पेपर है हम लोगों के सामने, हमारा पीडीएफ पेपर पर ऐसे ही आता है, ठीक है। पीडीएफ के लिए पेपर ऐसे ही आते हैं कि जिसको हम लोगों को सॉल्व करके कॉपी में और फिर आंसर देने रहते हैं। लेकिन अब दिक्कत ये होती है कि इसमें हम नकल कैसे कर लें, ऑप्शनल है तो वो तो तुरंत मिल जाता है, लेकिन इन सारे क्वेश्चन में दिक्कत होती है बार बार गूगल पर इतने लंबे लंबे टाइप करके कैसे सर्च करें हम लोग क्वेश्चन, ठीक है। तो चलो मैं सिंपली बताता हूँ। सिंपली देखो तुम लोगों को करना क्या है, एक ऐप को डाउनलोड करना है, ठीक है। ऐप देख सकते हो यहाँ पर ऑफिस, ठीक है। तुम लोगों को मैं डिस्क्रिप्शन में सॉरी कमेंट सेक्शन में लिंक दे दूंगा, ठीक है। तुम लोगों को सिंपली इसको डाउनलोड कर लेना है। ऑफिस ऐप है ये, इसको डाउनलोड करने के लिए ज़्यादा कुछ नहीं करना, कमेंट सेक्शन में लिंक है वही डाउनलोड कर लेना। इसको डाउनलोड करने के बाद ओपन करना, फिर अलाउ कर देना और फिर अभी एक दो चीज़ें पूछेगा, ठीक है। ये कह रहा है ऑफिस रीइमेजिन, ठीक है, मतलब जितना अगर मैंने पहले अकाउंट अकाउंट किया है तो सारी चीज़ें भी बताएगा, ठीक है। तो मैं इसको गेट स्टार्टेड कर देता हूँ। यहाँ पर अपना ईमेल दे देना है, ठीक है। तो देखो मैं अपना जो ईमेल है उसको लिख के दे रहा हूँ, ठीक है। तुम लोग इस पर मेल कर सकते हो। और ये मैंने मेल को एंटर कर दिया और फिर हम इसको इंटर कर देते हैं, ठीक है। कोई अभी कहेगा एक, लेकिन अभी हम थोड़ा इसको ट्रिक करेंगे, इस ऐप को कंफ्यूज करेंगे। ये कह रहा है अकाउंट बनाना चाहते हो तो हम कर देंगे नहीं, हम नहीं। देखो अब ये बिना अकाउंट के भी ओपन हो गया है। इसमें हमें नेक्स्ट कर देना है, don't send optional data, और फिर क्लोज कर देना है। अब देखो हम लोगों को करना क्या है, हम लोगों के पास सॉरी ये क्या ओपन कर दिया मैंने, ठीक है। देखो हम लोगों के पास क्या था, हमारा ये पीडीएफ है ना, ऐसे पीडीएफ आएगा। तो आपको यहाँ पे जो तीन डॉट्स दिख रही हैं इस पर क्लिक कर देना है और इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे ओपन विद दिख रहा है ना, तो इसको ओपन विद करके ये ऑफिस ऐप दिख रहा है, इसको इससे क्लिक कर देना है, ठीक है। तो जैसे ये ऑफिस ऐप से ओपन होगा, अभी हमारे पास एक ऑप्शन आएगा। देखो सब लोग, मैं जानता हूँ कि मैक्सिमम लोग, मैक्सिमम नहीं लगभग 99% लोग जो ये सारे पेपर्स होते हैं इसको इंग्लिश में ही पढ़ के करते हैं, ठीक है। तो देखो यहाँ पे अभी ये देखो मतलब ओपन हो गया। अब यहाँ पे ये तीन डॉट दिख रही हैं, इस पर क्लिक कर देना है। देखो दिख रहा है ना, तीन डॉट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे कन्वर्ट टू वर्ड दिख रहा है, इस पर क्लिक कर देना है। कन्वर्ट टू वर्ड करने पे ये ट्रिक वर्क करेगी, ठीक है। तो आप जितना आपको पेपर पढ़ने का टाइम मिलता है पंद्रह मिनट का, उसमें ये सारे काम कर सकते हो आपको, ठीक है। देखो कन्वर्ट टू वर्ड हमने कर दिया है और उसके बाद ये क्या कह रहा है, आ, देखो अभी जो जो मिसिंग पॉइंट्स थे वो सारे अपने आप अरेंज हो गए, लेकिन हम लोग को हिंदी पे ध्यान नहीं देना, हो सकता है उसमें थोड़ा इधर उधर चेंज हो गया हो, बट इंग्लिश पे ध्यान देना है, ठीक है। उसके बाद क्या करना है, हमें इसको सेव कर देना है। तो जैसे हम सेव करेंगे तो यहाँ पे हम रीनेम नहीं करना चाहते तो हम यहाँ पे सेव कर दे रहे हैं, ठीक है। हो गया सेव। अब इसको क्या करेंगे हम लोग टिक पर कर देंगे। अब देखो ये क्या हुआ, ये सेव हो चुका है। अब इसमें हम लोगों को ज़्यादा कुछ करना, मान लो कि क्वेश्चन नंबर मान लेते हैं हम ये है, ठीक है, फोर्टीन नंबर क्वेश्चन। अब हमें ये देखना है कि कैसे मिलेगा, तो हमें इस पर क्लिक कर देना है। अब ये क्लिक करने में मिल जाएगा, ठीक है। देखो ये क्वेश्चन ओपन हो गया। अब यहाँ पे हमारे सामने दिख रहा है स्मार्ट लुकअप, ये ऑप्शन देख रहे हो, इस पर क्लिक कर देना है। जैसे हम स्मार्ट लुकअप पे क्लिक करेंगे उसके बाद क्या होगा, उसके बाद देखो गॉट इट कर देना है ये, और उसके बाद हमारा जो क्वेश्चन है देखो सारे आंसर हम लोग, अब मान लीजिए हमारा ये जो क्वेश्चन इधर है तो हम इस पर क्लिक करके और फिर किसी भी क्रोम, मतलब हमें टाइप नहीं करना पड़ेगा इतना लंबे लंबे क्वेश्चन, ठीक है। देखो रिमेंबर माई चॉइस करके क्रोम कर देना तुम लोग, और फिर ये क्या होगा तुरंत ओपन कर देगा। और फिर हम क्या कर सकते हैं, देखो आंसर हमारा आ गया, पूरा आंसर आ गया, और यहाँ से हम तुरंत कर सकते हैं, हमें टाइम नहीं लगेगा, ठीक है। मतलब आपका बहुत ज़्यादा समय बच जाएगा और फिर आप कहोगे कि यार ये ट्रिक मुझे पहले क्यों नहीं पता चली, ठीक है। चलो मैं ये काट देता हूँ। अब मैं ज़रा दिखाता हूँ तुम लोगों को कि और जितने ये सारी, जैसे ये लास्ट वाला क्वेश्चन है फाइव मार्क का, ठीक है, तो मैं इसको भी स्मार्ट लुकअप करके दिखाता हूँ कि ये क्वेश्चन आता है कि नहीं। देखो ये क्वेश्चन आ गया विथ इमेज, ठीक है। तो अगर हमें करना है तो सिंपली कर देंगे, हमारा टाइप हो गया क्वेश्चन, पूरा क्वेश्चन का आंसर दिख रहा है, ठीक है। तो यार इस तरह मतलब हम लोग कर सकते हैं बहुत ही ईजिली पूरा पेपर ऐसे हम सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। किसी को कुछ नहीं पता चलने वाला है। और एक ट्रिक और बता देता हूँ, ठीक है। वो ट्रिक क्या होगी, वो ट्रिक तुम लोगों को क्या करना होगा, अपने सेटिंग में जाके और यहाँ पे ऑन करना होगा एसेसिबिलिटी को, ठीक है। देखो तुम लोगों का फ़ोन हो सकता है चेंज हो तो उसमें दूसरा सेटिंग में आके एसेसिबिलिटी का जो ऑप्शन होता है इसको हमें एसेसिबिलिटी मेन्यू को ऑन कर देना है, तो ये ऑन कर देंगे। उसके बाद क्या होगा, जैसे मान लो कि ये हमारा पीडीएफ है, तो यहाँ पे देख रहे हो नीचे ये दिख रहा है एक आदमी टाइप का, इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद क्या होगा, गूगल असिस्टेंट तुरंत ओपन हो जाएगा और
To find the area of a triangle, then divide that.
तो देखो यहाँ पे हम हाइट बेस जो भी वैल्यू डालेंगे वो तुरंत हमें पता चल जाएगा, ठीक है। तो ये ट्रिक हो सकती है इंटरेस्टिंग ज़्यादा ना हो, लेकिन इसके पहले वाली ट्रिक बहुत ही इंटरेस्टिंग है और वो ट्रिक अभी भी यूट्यूब पर अभी तक किसी ने नहीं बताई होगी, ठीक है। तो धन्यवाद दोस्तों वीडियो को देखने के लिए। अगर वीडियो को पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट करके बताएं कि वीडियो कैसी लगी।